हमारे शरीर के अंगों में से लीवर यानी यकृत एक महत्वपूर्ण अंग है। लीवर हमारे शरीर में डिटॉक्सीफायर का काम करता है, यानी हमारे शरीर से हानिकारक पदार्थों को छानने का कार्य करता है। लीवर भोजन को पचाने तथा मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया को सही करने में भी मदद करता है। इसीलिए ये बेहद ज़रूरी है कि हमारा लीवर स्वस्थ हो, अन्यथा हम अनेक गंभीर बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। आइए आज आपको बताते हैं कि प्रतिदिन कुछ नियमों का पालन करके हम अपने लीवर को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं। लीवर को स्वस्थ रखने के उपाय। पहला, अनुशासित जीवन शैली। हमें अपनी जीवन शैली को अनुशासित बनाए रखना है। अपने शारीरिक अंगों को व्यवस्थित तरीके से कार्यशील बनाए रखने के लिए शरीर को काम के साथ-साथ आराम देना भी जरूरी है। दूसरा, फिटनेस का ख्याल रखें। शरीर में अतिरिक्त फैट का एकत्र होना विभिन्न बीमारियों को आमंत्रण देता है। अतिरिक्त फैट न सिर्फ मोटापा बढ़ाता है, बल्कि ये लीवर की कार्यशैली को भी प्रभावित करता है। इससे फैटी लीवर जैसी समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। प्रतिदिन सुबह उठकर ताज़ी हवा में टहलने से न सिर्फ अतिरिक्त फैट खत्म होता है, बल्कि इससे मानसिक स्वास्थ्य भी तरोताज़ा बना रहता है। तीसरा, संतुलित आहार लें। हमें अपने आहार में ऐसी चीज़ों को शामिल करना चाहिए जिनमें मिनरल्स तथा विटामिन्स की भरपूर मात्रा पाई जाती है। सुबह के नाश्ते में हमेशा हेल्दी चीज़ें खाएं। लंच और डिनर में मछली, दाल व अन्य हरी सब्जियों का सेवन भी किया जा सकता है। चौथा, शराब तथा सिगरेट का त्याग। शराब और सिगरेट लीवर के सबसे बड़े दुश्मन माने जाते हैं। शराब का सेवन करने वाले लोगों का लीवर सामान्य लोगों की तुलना में अधिक जल्दी खराब हो जाता है। पांचवा, जंक फूड का त्याग करें। जंक फूड जैसे कि पिज्ज़ा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक, इनमें शुगर की मात्रा काफ़ी अधिक पाई जाती है। इनके सेवन से शरीर में फैट बढ़ता है। इस फैट को रक्त से अलग करने के लिए तथा पाचन को सही करने के लिए लीवर को अतिरिक्त कार्य करना पड़ता है। क्या खाएं? आइए अब बढ़ते हैं कुछ ऐसी चीज़ों की ओर जिनका सेवन करके हम अपने लीवर को हेल्दी रख सकते हैं। पहला, लहसुन का सेवन करें। लहसुन एक प्राकृतिक डिटॉक्सीफायर की तरह कार्य करता है।
जो लीवर की कार्यशीलता को सुचारू रूप से करने के लिए प्रेरित करता है। दूसरा, चुकंदर खाएं। चुकंदर यानी बीट रूट ना सिर्फ शरीर में रक्त को बढ़ाने में मदद करता है, बल्कि इसमें पाए जाने वाला बीटा कैरोटीन लीवर की कार्यक्षमता और कार्यशैली को ठीक रखने में मदद करता है। तीसरा, नींबू का सेवन करें। नींबू में डी लेमोनिन नाम का एक महत्वपूर्ण तत्व पाया जाता है, जो लीवर की कोशिकाओं को सक्रिय करने के लिए अहम भूमिका निभाता है। चौथा, हल्दी का सेवन करें। हल्दी लीवर की क्षतिग्रस्त कोशिकाओं की मरम्मत करने का कार्य करती है। इससे लीवर को पुनर्जीवित होने में मदद मिलती है और लीवर की कार्यक्षमता भी अच्छी होती है। पांचवा, सेब खाएं। सेब शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। छठा, अखरोट खाएं। अखरोट में एमिनो एसिड की भरपूर मात्रा पाई जाती है। एमिनो एसिड शरीर से हानिकारक विषाक्त पदार्थों को अलग करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।